एक ही गुरु के पास शिक्षा प्राप्त करने वाले सारे शिष्षे एक समान विद्या प्राप्त नहीं कर पाते। सारे शिष्षे गुरु की बातें सुनते हुए अवश्य दिखाई देते हैं, उनकी पूजा करते हुए दिखाई देते हैं। किन्तु एक समान विद्याप्राप्ट नहीं कर पाते हैं। क्या कभी विचार किया है ऐसा क्यों होता है। सकते तो ये हैं। कि विद्याप्राप्ट ना कर पाने वाले शिश्य समर्पन का दिखावा तो करते हैं। जिन्तु समर्पन का वास्तविक अर्थ नहीं समझ पाता गुरू के चड़नों में फूल चढ़ाने से अथा गुरू का आदेश मानने मात्र से क्या समर्पन दिध होता है नहीं समर्पन का वास्तविक अर्थ है जब गुरू के प्रती मन में कोई संदेह न रहे गुरू के मुख से आदेश निकले उससे पूर्व शिश्य उसकार्य को पूरा करते गुरू के विचारों के साथ शिश्य के विचार एक हो जाए शिश्य जब तक अपने गुरू में भ्रह्मा, विश्नु, महेश इनके रूप ना देख ले सब तक उसका समरपन सक्टे नहीं बास्तव में समरपन किसी कार्य का नाम नहीं समरपन तो रिदे की भावना और मन की स्थिती का नाम है अर्थात हमारे अज्ञान में क्या दोश के वल हमारे मन का नहीं क्वैम विचार कीजिए झाल झाल